बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to literature with W.B. और आज का हमारा टॉपिक है the socio political background of the 20th century novel. Modern novel का ये चैप्टर नंबर 1 है। ये चैप्टर थोड़ा सा लेंथी है और ये वीडियो भी थोड़ी सी लेंथी हो सकती है, लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि इस वीडियो में इस चैप्टर का हर एक टॉपिक कवर करवाऊँ। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला हमारा जो टॉपिक है वो है introduction to the 20th century novel. तो जो 20th century के novel थे वो ट्रेडिशनल विक्टोरियन स्टाइल से थोड़े से चेंज हुए। पहले जो स्टोरीज होती थी वो सिर्फ एंटरटेन करने के लिए लिखी जाती थी, लेकिन जो modernnovel है इसमें हम लोगों को कुछ चेंजेस देखने में मिलेंगी कि इनका जो फोकस था वो ये था कि एक्सप्लोर करें कैरेक्टर्स की थॉट्स और इमोशंस को, और साथ ही साथ इंपॉर्टेंट सोशल और पॉलिटिकल इशूज़ को भी उठाया जाए। नाइनटीन सेंचुरी के जो राइटर्स थे, फेमस राइटर्स, जिनमें के बाल्जाक और जोला वगैरह आ जाते हैं, इन्होंने 20th century के नॉवेल्स पे बहुत ज़्यादा इनका इन्फ्लुएंस है। इन्होंने इंग्लिश नॉवलिस्ट को ये सिखाया कि वो ऐसी स्टोरीज़ को क्रिएट करें जो कि मोर कॉम्प्लेक्स हों और रियलिस्टिक कैरेक्टर्स को वो यूज़ करें। पहले क्या होता था, सिर्फ वन डायमेंशनल किस्म की स्टोरीज़ दिखाई जाती थी, लेकिन अब इन्होंने कहा कि अपना थोड़ा सा जो रुख जो है उसको थोड़ा सा चेंज किया जाए कि सिर्फ पहले वन डायमेंशनल थी, अब उसमें मज़ीद जो इशूज़ हैं उनको उठाया जाए। इसलिए कैरेक्टर्स ने अपने इनर कॉन्फ्लिक्ट के साथ साथ चैलेंजिंग सिचुएशंस को भी ग्रैब करना शुरू कर दिया। उसके बाद 20th century के दौरान जो नॉवेल्स में हम लोगों को इंप्रूवमेंट देखने में मिलती है उसमें क्वालिटी के साथ साथ क्वांटिटी और स्पेशली ये जो सारी चेंजेस हैं वो टू वर्ल्ड वार्स के बिटवीन हमें देखने को मिलती हैं। जो दो वर्ल्ड वार हुई हैं उनके जो अंदर का जो इन बिटवीन जो ड्यूरेशन थी उसके दरमियान हम लोगों को देखने को मिलेगी। इसमें हम लोगों को न्यू थीम्स देखने को मिलेंगे, प्लॉट्स और न्यू करेक्टर्स इन्होंने अपनी स्टोरीज में ऐड किए। न्यू novel जॉनराज में हम लोगों को detective novel, spy stories, science and fiction, ये थीम्स जो थे बहुत ज़्यादा पॉपुलर थे। इसके अलावा गॉथिक नॉवेल्स और साइकोलॉजिकल सोशल नॉवेल्स जो थे इन्होंने लाइफ के डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स को, एक यूनिक पर्सपेक्टिव को दिखाया। डॉक्यूमेंट्री नॉवेल्स और वेरियस सब जॉनराज जिसमें कि सोशल novel, industrial novels ये भी मर्ज हुए। ये जो नॉवेल्स थे वो मिडिल क्लास की तरफ से लिखे गए और इन्होंने इसमें जो इश्यूज हाईलाइट किए उनमें पॉवर्टी, डिजीजेज, जो दूसरे प्रॉब्लम्स हैं इंडस्ट्रियलाइजेशन के, वो जिसमें कि चाइल्ड लेबर, सोशल एक्सीडेंट्स वगैरह आ जाते हैं। और इन्होंने साथ ही साथ इसमें कलेक्टिव एक्शंस को भी एड्रेस किया जिसमें कि trade unions, urban growth, sanitation और फैक्ट्री कंडीशंस आ जाती हैं। ये जो काफ़ी ज़्यादा थीम्स हैं ये ओरिजिनेट हुए थे नाइनटीन सेंचुरी में, लेकिन ये ज़्यादा प्रोमिनेंट हुए लिटरेचर में 20th century में। मिड 20th century में हम लोगों को novel पीक पे मिलेगा और इसमें हम लोगों को इसकी जो स्ट्रेंथ और इंपॉर्टेंस है एज अ लिटरेरी जॉनरा वो सामने आई। लेकिन इस पीरियड के बाद novel का डिक्लाइन शुरू हो गया। इस पीरियड के जो फेमस नॉवलिस्ट थे उनमें हम लोगों को जोसेफ कॉनराड, जेम्स और डी एच लॉरेंस हम लोगों को देखने को मिलेंगे। और इस एज के बाद कोई भी नॉवलिस्ट इनके लेवल तक नहीं पहुंच सका। हो सकता है नाम लेने में थोड़ा सा मैं मिस्टेक कर जाऊँ उनकी प्रोनाउंसिएशन में, तो आप लोग उसको एडजस्ट कर लीजिएगा। उसके बाद अर्ली 20th century में हम लोगों को जो नॉवलिस्ट मिलेंगे उसमें E M Forster, Virginia Woolf, John Galsworthy, George Orwell, H G Wells हम लोगों को देखने में मिलेंगे और इनकी काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है लिटरेचर में। इसके अलावा इन्होंने सटायर को यूज़ किया, क्रिटिसाइज़ किया उस वक्त के जितने भी प्रॉब्लम्स थे उनके लिए, जिसमें कि स्पेशली अर्बनाइजेशन के जो भी इश्यूज़ थे ये उनके रिलेटेड थे। novel जिसमें कि the power and the glory ये लिखा था ग्राहम ग्रीन ने। इन्होंने इसमें क्रिटिसाइज़ किया सोशल प्रॉब्लम्स को और इन्होंने एक्सप्लोर किए थीम्स गुड एंड इविल।
उसके बाद एनिमल फार्म 1984, ये ऐसे वर्क्स हैं जिसमें कि इन्होंने पॉलिटिकल एलेगोरीज को एक्सप्रेस किया, यानी कि डिसइल्यूजनमेंट विद रशिया, सब चीज़ों के बारे में इन्होंने इसमें डिस्कस किया। उसके बाद विलियम गोल्डिंग्स का लॉर्ड ऑफ द फ्लाइज में इन्होंने किस तरह से मॉडर्न सिविलाइजेशन में मॉरल का, मॉरल वैल्यूज़ का बिल्कुल ही खात्मा होता जा रहा है, उस पर इन्होंने डिस्कस किया। उसके बाद later half of the century में सैमुअल बेकेट का एक वर्क जिसमें कि उन्होंने ट्रेजिक व्यू दिखाया है अपनी लाइफ का, वो डिस्कस किया। उसके बाद जॉन फॉल्स ने द फ्रेंच ल्यूटिनेंट वुमेन्स में हाईलाइट किया कि किस तरह से मॉडर्न ह्यूमन की एग्जिस्टेंस जो है वो अनसर्टेनिटी उसमें आई है। उसके बाद पोस्ट वर्ल्ड वार टू में जो नॉवेल्स हैं उसमें Saturday Night and Sunday Morning by Allen, अपने इस वर्क में इन्होंने वर्किंग क्लास को रिप्रेजेंट किया है, यानी कि इसमें इन्होंने फैक्ट्री वर्कर्स की जो लाइफ है उसको डिस्कस किया है। उसके बाद फीमेल्स ऑथर भी हम लोगों को इस एज में मिलेंगी, उन्होंने कंट्रीब्यूशन किया है फेमिनिस्ट डिस्कोर्स में और ऑफर किया है एक न्यू पर्सपेक्टिव के वुमेंस को अपनी लाइफ किस तरह से गुजारनी चाहिए, उनको किन किन चीज़ों की आज़ादी होनी चाहिए। एक अपने फिक्शन वर्क में उन्होंने ये सब कुछ दिखाया। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है three generations of the twentieth century. Novel की जो डिफरेंट फीचर्स हैं उनको अपने फीचर्स के हिसाब से डिफरेंट जनरेशन्स में डिवाइड कर दिया गया। ट्वेंटीथ सेंचुरी को अगर उसके नॉवेल्स को रफली अगर डिवाइड करें तो इसकी थ्री जनरेशन्स बनती हैं। पहली जनरेशन जो है वो है the novel written before 1920, second है the novels written between the two world wars, 1920 से 1940 के दरमियान जितने भी नॉवेल्स लिखे गए वो इसमें आएंगे। और इसके बाद जो थर्ड है वो है the novels written after World War two. तो चलिए बारी बारी इनको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम लोग डिस्कस करते हैं the novels written before 1920। 1920 से पहले हम लोगों को दो नॉवलिस्ट हम लोगों को मिलेंगे जिसमें कि हेनरी जेम्स और जोसेफ कॉनराड। इनने इन्होंने मॉडर्न लिटरेचर को शेप करने में इनका एक बहुत अहम किरदार है। जो हेनरी जेम्स हैं ये एंग्लो अमेरिकन राइटर थे और ये इन्होंने जो फेमस वर्क हैं इनके उसमें the Americans, the Portrait of a Lady, the Turn of the Screw और इसके जो मास्टरपीस हैं उसमें है the Wings of the Dove and the Golden Ball. ये पब्लिश हुए थे 1902 में और 1905 में। जेम्स ने अमेरिकन कल्चर्स को और अपने इमोशंस को बहुत सिंपल लैंग्वेज में लोगों के सामने पेश किया और और वो राइटर्स जो कि स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस टेक्निक्स पे बात करते थे, उनको यूज़ करते थे, उनसे खुद को सेपरेट कर लिया क्योंकि ये इस पे बात नहीं करते थे। उसके बाद हमारे पास है जोसेफ कॉनराड। जेम्स कॉनराड की एक डिफरेंट ही अप्रोच थी और इनका ये फोकस होता था कि ऐसे कैरेक्टर्स पे बात की जाए जो कि मॉरल डिलेमास रखते हों। उसके अलावा इनके जो नॉवेल्स हैं इनका एक फ़ीचर ये था कि ये एकॉस्टिक सेटिंग्स को यूज़ करते थे जिसमें कि ट्रॉपिकल लैंड्स हैं। इन्होंने स्टोरी टेलिंग टेक्निक्स पे काम किया, उस पर एक्सपेरिमेंट्स किए, स्पेशली इन्होंने पॉइंट ऑफ व्यू को पकड़ा कि कौन से पॉइंट ऑफ व्यू में मतलब नरेटर कौन है, ठीक है, ये सारी चीज़ों पे इन्होंने डिफरेंट टेक्निक्स को इस्तेमाल करके स्टोरी टेलिंग्स को उन पे एक्सपेरिमेंट्स किए। दूसरे जो नॉवलिस्ट थे, जो फेमस नॉवलिस्ट हम लोगों को ट्वेंटी सेंचुरी में मिलेंगे, उसमें एच जी वेल्स, और इन्होंने फिफ्टी नॉवेल्स लिखे और इन्होंने साइंस फिक्शन पे बात की। उसके बाद हमारे पास है अर्नोल्ड बेनेट। ये जो थे एक सक्सेसफुल जर्नलिस्ट थे और इन्होंने रियलिस्टिक स्टोरीज लिखी, जो कि अपने ही होम टाउन से इनको जो भी लाइफ एक्सपीरियंसेस मिले, उन्होंने इस पे स्टोरीज लिखी, बिल्कुल एक रियलिस्टिक स्टोरीज। उसके बाद जॉन गाल्सवर्दी, इनका जो फोकस रहा है ये वेल्दी अपर क्लास पे ही रहा है। उसके बाद मुघम, I don't know मैं इसको ठीक से प्रोनाउंस कर रही हूँ या नहीं, तो सॉरी, इसको आप एडजस्ट कर लीजिएगा अपने हिसाब से। इनको जो थीम्स है इन्होंने एक्सप्लोर किए डिसइल्यूजनमेंट और फ्रस्ट्रेशन को, और यही जो थीम्स है ये नेक्स्ट जनरेशन राइटर्स में प्रोमिनेंट थीम्स बने। इनका जो एक novel है ऑफ ह्यूमन बॉन्डेज, ये इनका मास्टरपीस कंसीडर किया जाता है। उसके बाद ई एम फॉस्टर, ये एक प्रोलिफिक राइटर थे और इन्होंने कंट्रीब्यूशन किया मल्टीपल जनरेशन ऑफ नॉवलिस्ट में। इनका जो novel है अ पैसेज टू इंडिया, ये इनका एक वेल नोन वर्क माना जाता है, जिसमें कि इन्होंने एक्सप्लोर किया है कॉलोनियलिज्म को और इन्होंने इसमें हाईलाइट किया है interaction between individual from different cultures and races in an artistic manner. उसके बाद जो नेक्स्ट है वो है the novel written between the two world wars 1920 से 1940 में। इसका एक आसान तरीका है कि आप राइटर्स के जो नाम है, नॉवलिस्ट के जो नाम है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इसमें हम लोगों को नाम मिलेंगे तो इनको तो याद करना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा, तो आप साथ साथ इसके नोट्स बनाते चले जाएँ, हेडिंग दें ऊपर और जितने भी राइटर्स इनमें आए हैं उनकी हेडिंग दें और साथ में ये लिखें कि ये राइटर था कौन, अमेरिकन था या फिर कोई और थे, और दूसरा साथ में उनके वर्क्स को मेंशन करते जाएँ। तो इस तरह से आपको रिवीजन में बाद में आसानी हो जाएगी। तो नोट्स जो है ये लाजमी साथ साथ बनाया करें। तो चलिए टॉपिक की तरफ वापस आते हैं। बिटवीन टू वर्ल्ड्स वार 1920 से 1940 में हम लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट नॉवलिस्ट जो थे वो इमर्ज हुए, जिसमें कि वर्जीनिया वुल्फ, डी एच लॉरेंस और जेम्स जॉयस हम लोगों को देखने को मिलेंगे। इन्होंने काफ़ी न्यू जो वे से वो डेवलप किए नॉवेल्स को लिखने में इस एज के दौरान। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं Virginia Woolf and James Joyce की। इन्होंने यूज़ की technique the stream of consciousness को, जिसमें कि हम लोगों को जो करेक्टर्स के इनर थॉट्स और फीलिंग्स हैं उसको ज़्यादा डिटेल और रियलिस्टिक वे में इन्होंने दिखाया। जो वर्जीनिया वुल्फ का novel है मिसेस डॉलवे, इसमें इन्होंने बहुत ज़्यादा इनर मोनोलॉग्स का इस्तेमाल किया और अपने इस कैरेक्टर की जो इनर थॉट्स हैं उसको रिवील किया, और इस अप्रोच का दूसरे राइटर्स पर भी काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस आया। उसके बाद जेम्स जॉयस हैं, इन्होंने जेम्स जॉयस ने इस अप्रोच को मज़ीद इन्होंने ज़्यादा एलेबोरेट करके दिखाया। इन्होंने अपनी कैरेक्टर्स की जो थॉट्स हैं, एक थॉट से दूसरे थॉट तक, एक आइडिया से दूसरे आइडियाज़ तक जंप करवाया, और ये बिल्कुल एक रियल कॉन्शियसनेस में। इनके जो novels हैं जिसमें कि यूलिसिस और फाइनिगन्स वेक जो हैं, ये इन्होंने इसमें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स स्टाइल को दिखाया, एक लेयर्स को दिखाया अलूजन्स की और सिंबल्स की। उसके बाद डी एच लॉरेंस हैं। डी एच लॉरेंस जो थे इनका स्टाइल बिल्कुल डिफरेंट था, उनका सब्जेक्ट भी बाकी नॉवलिस्ट से बहुत ज़्यादा डिफरेंट था। इन्होंने अपने novels में एक्सप्लोर किया है relationship between man and woman, जिसमें कि हम लोगों को डिफरेंट बुक्स हम की हमें इनकी देखने को मिलेंगी, sons and lover, woman in love. और जो लॉरेंस का जो पर्सनल बैकग्राउंड और उसके एक्सपीरियंसेस थे, इनकी वजह से इन्होंने वर्जीनिया वुल्फ और जेम्स जॉय की तरह इन्होंने नहीं लिखा। इन सिंपल टर्म अगर बात करें तो वर्जीनिया वुल्फ और जेम्स जॉयस की जो राइटिंग है वो करेक्टर्स की इनर थॉट्स को दिखाते थे डिटेल के साथ, और जबकि जो लॉरेंस की राइटिंग है इसमें हम लोगों को रिलेशनशिप मिलेगा बिटवीन मैन एंड वुमेन इनके novels में।
World war to के बाद हम लोगों को काफ़ी ज़्यादा नॉवलिस्ट मिलेंगे, लेकिन ये वर्जीनिया वुल्फ, जेम्स जॉय और लॉरेंस के लेवल तक नहीं पहुँच सके। तीन प्रोमिनेंट ऑथर्स हम लोगों को मिलेंगे इस एज में, जिसमें सबसे पहले है विलियम गोल्डिंग। ये जो थे अपने फेमस वर्क की वजह से माने जाते थे the Lord of the Flies. इसमें इन्होंने ये पावरफुल नॉवल था जिसमें कि इन्होंने ह्यूमन नेचर को और फ्रेजिलिटी ऑफ सिविलाइजेशन को दिखाया है। उसके बाद ग्राहम ग्रीन, ये इन्होंने लिखा है एक work a burnt out case, इसमें एक एडवेंचर स्टोरी थी ह्यूमन जजमेंट और फेथ क्राइसिस की। उसके बाद जॉर्ज ऑरवेल, ये फेमस थे अपने एनिमल फार्म एंड 1984 अपने इन दोनों वर्क्स की वजह से, और इन्होंने क्रिटिसाइज़ किया है इसमें कम्युनिज्म को और ह्यूमन डिज़ायर्स को पावर के लिए जस्टिस और इक्वालिटी के नाम पे। इन सारे इस सारे टाइम में हम लोगों को वेरियस सब जॉनरास मिलते हैं नॉवेल्स के, जिसमें कि इंक्लूड होते हैं detective novels, science fiction, gothic novels जो कि ओरिजिनेट हुए एटीन सेंचुरी में और उसी वक्त ये पॉपुलर भी हुए। उसके बाद साइकोलॉजिकल सोशल नॉवल जो कि इंट्रोड्यूस करवाए थे जॉयस ने और वुल्फ ने, लॉरेंस ने। न्यू फॉर्म थी नॉवेल्स की। उसके बाद फिक्शंस को ब्लेंड कर दिया गया नॉन फिक्शन के साथ, डॉक्यूमेंट्रीज बनाई गई जो कि बाद में बहुत ज़्यादा कॉमन भी हुई। और इस पीरियड के दौरान हम लोगों को फीमेल नॉवलिस्ट भी उभरती हुई दिखी, जिसमें कि वर्जीनिया वुल्फ सबसे बड़ा नाम, Iris Murdoch, Ivy Compton Burnett, Margaret Drabble, जिन्होंने डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स को ऐड किया अपने नॉवेल्स में ट्वेंटी सेंचुरी में सोशल और पॉलिटिकल लाइफ के। उसके बाद हम लोग बात करते हैं सोशल प्रॉब्लम्स नॉवेल्स की। इंग्लिश लिटरेचर में सोशल नॉवेल्स उस वक्त लिखना शुरू हुए जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन थी। ये उस वक्त के जो चैलेंजेस थे उसके रिस्पॉन्स पर लिखना शुरू हुए और उनका फोकस था poverty, factory conditions, child labour वगैरह का। कुछ एग्जांपल्स जिसमें कि हम लोगों को Manchester strike, the Charles Dickens, Oliver Twist, ये एग्जांपल्स हमें देखने को मिलेंगी। उसके बाद ये जो ट्रेडिशनल ये जो ट्रेडिशन है ये ट्वेंटी सेंचुरी तक कंटिन्यू रही और इसमें जो ऑथर्स है रिचर्ड होगार्ड, इन्होंने अपने work the uses of literacy में हाईलाइट किया क्लासेस डिवीजन्स को और सोशल कंसर्न्स को। प्रॉब्लम्स के जो थीम्स थे उसमें हम लोगों को सोशल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक चेंजेस, ये सारी चीज़ें इन नॉवल जो थे इन सब चीज़ों को रिफ्लेक्ट करते थे। ट्वेंटी सेंचुरी के दौरान जितनी भी ये सारी प्रॉब्लम्स थे उन पे थे। ये जो नॉवेल्स थे ये जो ऑर्डिनरी लाइफ थे, जो एवरीडे पीपल की जो लाइफ थी उनको एक रियलिस्टिक मैनर में दिखाया जाता था। अगर ओवरऑल बात करें तो जो मॉडर्न इंग्लिश नॉवल है इनका हमेशा से ये कंसर्न रहा है कि वो सोशल और पॉलिटिकल थीम्स को दुनिया के सामने लेकर आएँ और ये दिखाएँ कि the nature of society and the people thought throughout the twenty century, कि ट्वेंटी सेंचुरी में जो उस वक्त की लोगों का जो हाल था, उस वक्त की जो सोसाइटी का हाल था, वो लोगों के सामने लेके आया जाए। उसके बाद हमारे पास है individual and moral dilemma. Twenty century में जो मॉडर्न नॉवलिस्ट थे इन्होंने कैरेक्टर्स की पर्सनल स्ट्रगल्स और उनके मॉरल डिलेमास पे बात की। जैसा कि हम लोगों को पहले हम लोग इन सब के वर्क्स को पढ़ चुके हैं कि हेनरी जेम्स का जो नॉवल था the portrait of the lady, इसमें उन्होंने फोकस किया उसकी हर एक इंडिविजुअल्स की लाइफ पे। उसके बाद कॉनराड का जो वर्क था उसमें उन्होंने भी इंडिविजुअल्स पे फोकस किया, उनके मॉरल डिलेमास पे बात की। मोगम का जो वर्क था ह्यूमन बॉन्डेज, इसमें उन्होंने रिलेशनशिप बताया है between people and the moral challenges, उस वक्त के जितने भी चैलेंजेस थे उनके दरमियान और पीपल्स के दरमियान इन्होंने एक रिलेशनशिप को बताया है। उसके बाद E M Forster, a passage to India में इन्होंने डिफरेंट कॉम्प्लेक्सिटीज़ को दिखाया है ह्यूमन एक्सपीरियंसेस की और मॉरल कॉन्फ्लिक्ट्स को दिखाया है और पर्टिकुलरली बिटवीन डिफरेंट रेसेस। उसके वर्जीनिया वुल्फ का जो मिसेज डॉलवे है इन्होंने जूम किया है किसी उस करेक्टर की इनर थॉट्स को और उसके रिएक्शंस को। उसके बाद जॉर्ज ऑरवेल का जो नॉवेल्स हैं ये हाईलाइट करते थे पॉलिटिकल और जितने भी उस वक्त के जो वर्किंग क्लास थे, जो अर्बन स्लम्स थे, वो किस तरह से हार्डशिप्स को फेस करते हैं उन सब के बारे में। उसके बाद वर्जीनिया उसके होल्डिंग का जो वर्क है the Lord of the Flies में इन्होंने ह्यूमन सिविलाइजेशन को बताया है, उनके मॉरल स्ट्रगल्स के बारे में बताया है। ये जो सारे नॉवेल्स हैं इनमें इन्होंने मॉरल जजमेंट के बारे में बात की और depth of human faith crisis के बारे में बात की। Personal challenges and moral dilemmas ये 20th सेंचुरी जो नॉवलिस्ट थे उनका सेंट्रल थीम हुआ करते थे। उसके बाद हम लोग बात करते हैं the political novel of the 20th century की। 20th सेंचुरी में जो नॉवेल्स के टॉपिक्स थे उन पे पॉलिटिकल थीम्स पे फोकस करना शुरू किया गया और इसमें हम लोगों को जो जॉर्ज ऑरवेल का एक बुक है एनिमल फार्म्स और 1984, ये ग्रेट एग्जांपल्स हैं पॉलिटिकल नॉवेल्स की। इन्होंने इसमें ह्यूमन डिज़ायर्स को रिवील किया है कि वो किस तरह से चाहता है कि उसको पावर मिले और वो दुनिया को कंट्रोल कर सके। इस नॉवल में इन्होंने क्रिटिसाइज़ किया है रशियन और इटा-, इटालियन कम्युनिस्ट्स को और इन्होंने एक एलेगोरिक वे में रशियन रेवोल्यूशन को काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया है। 1984 में इन्होंने अ, एशिया की जो पॉलिटिकल सिचुएशन है उसको एलेबोरेट किया है और किस तरह से उन्होंने बताया है कि किस तरह से लोगों की मैनिपुलेट उनको करके उनकी ब्रेन वॉशिंग करके अपनी स्ट्रेटजीज़ को उन पर लागू किया जा रहा है। ऑरवेल ने अ, जो कि उन्होंने स्पेनिश सिविल वॉर भी इन्होंने लड़ी और ये कम्युनिस्ट्स के एक विटनेस भी रहे हैं, उसके गवाह रहे हैं उस वक्त के। उस वक्त उन्होंने नॉवेल्स को लिखा और लोगों को ये बताने की कोशिश की कि किस तरह से जो कम्युनिस्ट हैं वो अपनी आइडियोलॉजीज़ को आ, हम पर लागू करना चाह रहे हैं। थ्रू आउट 20th सेंचुरी में जो नॉवेल्स थे इन्होंने अ, ये बताना शुरू किया लोगों को कि किस तरह से जो गवर्नमेंट है वो इतनी क्रूअल हो चुकी है कि वो अपने सिटीजन्स को कंट्रोल करना चाहती है, उन पर अपने जो अहकामात हैं उनको वो किस तरह से लागू करना चाह रही है। उसके बाद हमारे पास है Interior Monologue. ये सारी वही पुरानी बातें हैं जो मैं पहले बता चुकी हूँ कि जो नाइनटीन्थ सेंचुरी के जो विक्टोरियन नॉवलिस्ट थे वो इस टेक्निक को इस्तेमाल किया करते थे जिसको कहा जाता था स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस को। इसमें किसी भी कैरेक्टर के इनर थॉट्स, इमोशंस और फीलिंग को दुनिया के सामने दिखाया जाता है। वो आहिस्ता आहिस्ता उन सबको ऐसी टेक्निक को यूज़ करते हैं कि इसमें जो नरेटर है उसकी इनर थॉट्स को दुनिया भी देख सकती है, यानी कि ऑडियंस जो है वो उसको समझ सकती है। इसी तरह 20th सेंचुरी में जो नॉवलिस्ट थे वर्जीनिया वुल्फ और जेम्स जॉयस जो हैं उन्होंने इस टेक्निक को फर्दर यूज़ किया और इन्होंने बताया कि किस तरह से जो भी एक नरेटर है उनकी उसकी इनर थॉट्स को लोगों के सामने लेके आए। ये वही सारी पुरानी बातें हैं, वही सारे उनके पुराने वर्क्स हैं जिनको पहले ही मैं डिस्कस कर चुकी हूँ, तो बार बार इसको बताने की जरूरत नहीं है। तो चलिए बढ़ते हैं फिर नेक्स्ट वाले टॉपिक पे। हमारे पास जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है treatment of nature. 20th century में नॉवलिस्ट ने लोगों को ये बताना शुरू कर दिया कि उनकी लाइफ जो है वो किस तरह से चेंज हो गई है और उनका जो रिलेशनशिप है वो भी एनवायरनमेंट से किस तरह से चेंज हुआ है। ये एक सिग्निफिकेंट शिफ्ट थी इस, इस सेंचुरी की, जिसमें कि लोगों की जो ज़िंदगी थी और नेचर पे उन इस कॉन्टेक्स्ट पे लिखना शुरू किया गया। यानी कि जैसा कि वर्जीनिया वुल्फ और जी एच वेल्स हैं, इन्होंने मॉडर्न अप्रोच को फोकस करना शुरू किया नेचर पे अपनी स्टोरीज़ में। उन्होंने ये भी बताया कि किस तरह से नेचर जो है उसने राइटर्स को भी और साइंस को भी किस तरह से इफेक्ट किया है, उस पर भी इन्फ्लुएंस रखती है नेचर। सिर्फ आम लोगों की ज़िंदगियों पर फ़र्क नहीं पड़ा बल्कि साइंस और राइटर्स पे भी इस वक्त पड़ा है। उसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है the women writers of the 20th century. 20th century में काफ़ी ज़्यादा वुमेन राइटर्स भी उभरी। उस वक्त के जो मोस्ट फेमस राइटर्स हैं उनमें एलिजाबेथ बॉन, कॉम्पटन बर्नेट हैं। वुमेन ने जो अपनी राइटिंग्स में थीम्स को डिस्कस किया उसमें वुमेन्स इशू को इन्होंने उठाया और इसने इसमें अपने अपनी राइटिंग्स में इन्होंने यंग गर्ल्स को एज अ करेक्टर लिया और बिल्कुल एक रियलिस्टिक किस्म की स्टोरीज इन्होंने लिखी। उसके बाद बर्नेट जो है इन्होंने पोर्ट्रेट किया है इंग्लिश मिडिल क्लास फैमिलीज़ को और इन्होंने फोकस किया है relationship between man and women. Virginia Woolf ये एक ग्रेट नॉवलिस्ट हैं। फर्स्ट स्लाइड से लेके अब तक हम हर स्लाइड में वर्जीनिया वुल्फ के बारे में पढ़ रहे हैं और अब तक इनका नाम तो हम लोगों को रट जाना चाहिए। और ये नाम ऐसा नाम है, हम लोगों ने लिटरेचर में कदम रखने से पहले इनका नाम सुना हुआ है, कहीं ना कहीं से आप लोगों ने भी सुना होगा। उन्होंने जो नॉवेल्स लिखे हैं उसमें to the lighthouse, Mrs Dalloway और ऑरलैंडो हम लोगों को देखने को मिलेंगे। इसमें इन्होंने ह्यूमन रिलेशनशिप्स को, साइकोलॉजिकल चैलेंजेस को, इस किस्म के थीम्स को उन्होंने यूज़ किया और, और इन थीम्स ने दूसरे राइटर्स को भी काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर किया क्योंकि इनका जो स्टाइल था वो काफ़ी ज़्यादा यूनिक था और टॉपिक्स भी। इसके अलावा 20th century में हम लोग को जो दूसरी नॉवलिस्ट हैं उनमें Iris Murdoch, Doris Lessing, Margaret Drabble, Rebecca West, Storm Jameson, Rosamond, ये वुमेन नॉवलिस्ट जो हैं ये भी 20th century में सामने आई। डोरिस लेसिंग का जो फोकस होता था वो वुमेन इश्यूज पे होता था, स्पेशली इनका एक novel the grass is singing, इसमें इन्होंने एक्सप्लोर किया है एक साउथ अफ्रीका की एक वाइट फार्मर वाइफ की लाइफ के बारे में। उसके बाद जो मार्गरेट ड्रेबल हैं, जो नॉवेल्स होते थे उसमें वुमेन को एज अ सेंट्रल करेक्टर लेती थी और इनके जो टॉपिक्स थे उसमें हायर एजुकेशन और मॉडर्न कॉन्सेप्ट्स आ जाते थे। और इसके अलावा इन्होंने लोनलीनेस और ह्यूमन इमोशंस को अपने वर्क्स में दिखाया, जिसमें कि मिलस्टोन और द वाटरफॉल। जो फीमेल राइटर्स हैं ये नंबर्स में ज़्यादा नहीं थी, बट ये क्वालिटी में थी, मतलब ये कि हर एक हर एक को लोगों ने जानना शुरू किया इनकी राइटिंग्स की वजह से। 20th century में नॉवल की एक न्यू टाइप जो है वो इमर्ज हुई जिसको के साइंस फिक्शन का नाम दिया गया। इसमें इन्होंने साइंस और टेक्नोलॉजी को के जो एडवांसमेंट है उसके बारे में एक्सप्लोर किया। इसकी जो है वो थ्री मेन कैटेगरीज हैं। सबसे पहली है the danger of scientific development and receptive threat to human race. जो दूसरा है what next is going to happen if poverty, war and disease are defeated by man. जो थर्ड है वो है the exploration of the world of space and the possibility of man to settle there. बहुत से राइटर्स जिसमें कि एच जी वेल्स ने साइंटिफिक एडवांसमेंट को अपने नॉवेल्स में दिखाना शुरू किया। उन्होंने साइंस फिक्शन को यूज़ करते हुए एक्सप्लोर किया फ्यूचर ऑफ ह्यूमैनिटी को और ये काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक थे कि पॉजिटिव यूज़ ऑफ साइंस के, कि पॉजिटिव पोटेंशियल ऑफ साइंस को यूज़ करते हुए दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच सकती है। इन्होंने अपनी राइटिंग्स में पेंट किया उन पिक्चर्स को कि दुनिया जो है वो साइंस की वजह से क्या बन सकती है, यानी कि पॉजिटिव यूज़ करके। इनके अलावा और भी काफ़ी ज़्यादा हम लोगों को राइटर्स मिलते हैं जिन्होंने साइंस फिक्शन पे लिखा और इसमें हम लोगों को एक मिलेंगे क्लार्क जिन्होंने लिखा science fiction work the city and the stars. इसमें इन्होंने फ्यूचर को प्रिडिक्ट किया है, फ्यूचर वर्ल्ड को प्रिडिक्ट किया है। इसमें कि इन्होंने पॉलिटिक्स, सोसाइटी और 20th century को इन्होंने प्रिडिक्ट किया कि क्या से क्या दुनिया हो सकती है। तो ये था आज का लेक्चर। होप्स कि आपको फर्स्ट चैप्टर की कंप्लीट समझ आ गई होगी। इसको समझने का आसान तरीका यही है कि आप इसके साथ साथ नोट्स बनाएं, हेडिंग्स दें और साथ में हेडिंग्स के नीचे जितने भी राइटर्स उस एज के थे, उस एरा में थे, उनके आप नेम्स जो हैं वो लिख लें और साथ में उनके वर्क्स को मेंशन कर लें, तो वो आपके लिए फिर मुश्किल नहीं होगा। तो फिर इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।